कि अभी तक देखा था कि आपका पावर प्लांट किसको कहते हैं और आपके कितने टाइब के पावर प्लांट्स होते हैं क्लसिफिकेशन के बारे हमें बात करेंगे अगला जो टॉपिक आता हमारा Jog help powerplant का जो सलेक्षन है कि हम को कौन सा प्लान को सेलेक्षन है सेलेक्षोण एऑंड सीषी बॉसरा बात करेंगे लोकेशान लोकेशन कि एबिए इनकीन बातों का हम ध्यान रखेंगे वो हम यहाँ पर देखने वाज़ेंगे तो हम यहाँ पर देखने वाज़ेंगे तो हम यहाँ पर क्या-क्या बातों का ध्यान रखते हैं selection and coordination लगबाग दस से बारे बाते हैं को यहाँ पर ध्यान रखना होता है सबसे पहले हम बात करेंगे आपका नमबर वन नमबर वन जो होगा कॉस्ट कॉस्ट ओफ कॉस्ट ओफ क्रांस्मिस्जन कि अबसे पहले जो हमारे बात होगी वह बात होगी हमारा जहां पर भी हम पावर प्लांट लगा रहे हैं वह कितनी कॉस्ट लेगा पावर को ट्रांस्वर करने के लिए कि ट्रांस्मिस्जन ओफ जिए कितना कोस्ट आपका लगने वाला अब जैसे आप देखो मिधकर क्याहीं होता हमारा एक लोड्टत वो से-बहुआ होता है क्या होता ए rou respect center तो load center जो होता है हमारा वहाँ पर क्या लाती है? supply आती है एनर्जी आती हैवर supply कहां से आती है बच्चोब वो आती है power plant तो power plant अगर आप का क्या होगा load center से काफी दूर होगा जो distance इसके बीच में अगर वो क्या होगा? जादा होगा क्या होगा डिस्टेंस यहाँ पर जादा होगा लोड सेंटर किसे कहते हैं लोड सेंटर कहा होता है जहां पर हमको जहां से हम लोड को डिस्टिब्यूट करेंगे यानि कि जहां से हमको पूरी सप्लाई हम लाते हैं लोड के उपर क्योंकि electricity जब आ consume होगी वो आपकी लोड पर ही होगी ठीक है तो लोड सेंटर तक क्या लाते जाएदा पावर को transmit किया जाता है आपने highways पर देखा होगा जैसे सड़क पर जाते हैंसे तो काफिका पर हम पावर एर्य में होगा जैसे हम ने बात कर रहे लेने हैं हाईड्रो पाफ्लांट की लोकेशन प्लांट प्लांट कि प्लांट हो वो तोnga किसी रीवरह पर भाणार jaan किसी देम बनाई जाएगा और डेंपर बनाई जाएगा तो इसकी layout होगी जाना पड़ेगा वहींपर ही तो यहां पर अपकी पावर कंपर काम होगा है आपको यहां पर देनी पड़ेगी ऐसी अगर हम बात करें जैसे आपका न्यूक्लियर न्यूक्लियर प्लांट है अगर आपका तो न्यूक्लियर प्लांट भी आप क्या कर सकते हो शहर में तो लगा में प्रॉबलम है इस्पोजेट प्रॉबलम में को आपको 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 कि रिमोटे से वो काफी दूर तो ऐसे प्लांट में क्या करना पड़ेगा फिर हमें ट्रांस्मिशन लाइन से लोड सेंटर तक आपकी को क्या करना पड़ेगा ट्रांस्मिट करना पड़ेगा तो वहाँ पर आपकी कॉस्ट क्या होगी लग जाएगी तो हमें क्या होता है हम ध्यान लगते हैं कि हमारा यार् ट्रांस्मेशन में देना पड़ेगा कि प्लांट से पवर को योट सेंटर टक 토र को ठीक है लेकिन जैसे अन० अब बात करो इसकी अगर वाध करें कि कि जल्प्लांट की इसकी बात करते हैं अब बहुत आका निज्यू प्लांट जो होता है आपका वो कहां लगा सकते हैं डारेक्ट लोड सेंटर पर लगा सकते हैं यह आपका जो गैस टरबाइन है गैस टरबाइन प्लांट भी आपका हम लगा सकते हैं एक बार को आपका लोड सेंटर पर लगाया सकता है तो इसमें क्या होता है आपका कॉस्ट of transmission की का हमारा क्या होता है बचत होता है यहां पर एक पॉइंट हमको देखना है और वह क्या है कि हमारी कॉष्ट कितनी आ रही है transmission of energy क्या हम उसको manage कर सकते हैं और अगर नहीं कर सकते हैं तो हमको plant क्या करना पढ़ेगा यह तो डीजल करना पढ़ेगा या रगाना पढ़ेगा घर हम कॉस्ट अप cost of fuel तूसरी बात जो आपका वह है विभ एक continue कि कॉस्ट ओफ फ्यूल इस्ते हैं पॉपर फॉयू इस्ते मोपरें है अब इसमाल इसकी हाइब बात करो हाइड्र के की बात करते हैं अगर हम यह आइड़् एलेक्ट्रिक में क्या यूज होता है वाटर तो लगबक क्या है आपका फ्री ही है इसके लिए आपको क्या देना पड़ेगा नो-कॉस्ट लेकिन अगर बात करो आप न्यूकलियर प्लांट की, वहां पर भी आपको फ्यूल कॉस्ट देने ही पड़ेगी, दीक है यह आप बात करो कोल प्लांट है स्टीम प्लांट है तो वहां पर भी क्या थrabile slip क्या चल रही है उसकी Zeus के कि प्लांटわか काइप क्या डियाए ने क्योंटलियर में है और देना है नियूकलियर में आपको फायदा मिल रहा है कि वहां पर transmission का कॉस्ट निदेना तो हमको यह ध्यान रखनी होती है कि कौन सा प्लांट हमें सैटक तो पहले दूसरी बात होगी आपके किसकी आपके को दूसरी बात होती है कॉस्ट ऑफ यूल की तीसरा पॉइंट बात करेंगे तो कॉस्ट दो तो हमने जो दोनों पॉइंट लिए वो ल नाने जा रहे हैं तो वहां पर हमारा किछ ना कोस्ट आ रहां या फिर एका इमं में सटीम, अ बनाते हैं तो वहां पर लैंड थोड़ा कम चाहिए होता है steam plant के लिए less land का requirement पड़ता है थोड़ा ठीक है या अगर आप diesel plant लगा रहे उसके लिए और भी चाहिए कम हो चाहिए होता है तो वहाँ पर taxes कितने है उस particular plant को लगाने के लिए वह यहाँ पर देखा जाता तो तीसरी बात आते है किसकी आपकी post of land की तीनों जो पॉइंट हुए वह किस से आधारित हुए आपके post पर आधारित हुए ठीक है तो था हम बात करते हैं बात requirement of space requirement of इस पेस की भाई कौन सा प्लांट कितनी requirement लेगा वह बाएने बात अभी यहाँ पर भी करी कौन सा प्लांट आपका कितना स्पेस लेता है इनको थोड़ा कम स्पेस ही requirement होती है लेकिन जैसे आपका क्या होता है हाइड्र एलेक्ट्रिक प्लांट होता है तो वहाँ पर काफी ज़्यादा हमको डैम के लिए वर्क करना पड़ता है ठीक है तो यह हमारी बात हुई किसके लिए आपका रिक्वार्मेंट ओब स्पेस नंबर फिप बात आती है कि वाटर एबिलेबिल्ट्य क्योंकि अगर आप वाटर एबिलेबल वाटर एबिलेबिल्टी ठीक है कि हमारा जो पावर प्लांट है उसके लिए क्या जही होता है इस्टीम पावर प्लांट में आपको वाटर के आप पर आधारी तो वहाँ पर क्या होता है जो इस्टीम निकलती है टर्माइन से वो कंडेंसर में जाती है तो वाटर इस्टीम को ठंडा करने के लिए cooling of steam cooling of steam steam को cool करने के लिए we need lot of water for cooling of steam it requires it requires a lot of lot of amount of water water हमें क्या चाहिए water के availability है या नहीं तो वहाँ पर आपका nuclear में भी water चाहिए आपको आपका hydroelectric में तो power water चाहिए चाहिए लेकिन अगर आप diesel plant के बात करते हो तो diesel plant पर हमको water का इतना requirement नहीं होता है ठीक है तो basically 5 बात ही हो गई six बात करते हों यह तो बात हुए हमारी किसकी water availability है या नहीं है उसके बाद आता है आपका storage space storage space जो आपका fuel है उसके लिए हमारे पास space available कितना है जैसे आपका coal power plant है तो वहाँ पर पोईले के लिए आपको क्या रखना पड़ेगा कोईले आपको अगर दो महीने का रोकना है किसी पावर प्लांट में तो वहाँ पर आपको क्या चीए space requirements या आपका diesel के लिए diesel tank बनाए जाते हैं डीजल storage tank होते हैं यहां पर particular power plant के लिए storage हम बना पाएंगे नहीं बना पाएंगे इतना space हमारे पास है नहीं है storage space को भी दियाल में रखा जाता है जब किसी भी power plant का selection हम करते हैं तो यह बात हो गए हमारे कितनी 6 बात हो गए उसके बाद आता है transportation facility transportation facility transportation transportation facility जब प्लांट सेट अप करोगे आप जब हमारा प्लांट का सेट अप किया जाएगा तो प्लांट सेट अप के लिए आपको boiler है जैसे ठीक है तरबाइन से हैं अगर विंड टरबाइन प्लांट है तो विंड टरबाइन होगी प्लांट है तो पैनल्स होंगे इसल प्लांट होगा तो डीजल डीजल सेट होगा डीजल इंजन होगा तीक है और कौन से प्लांट होते हैं तो उसके लिए हमको जैसे कूलिंग टावर के लिए मटेरियल जो जाएगा तो ऐसा होता है कि ट्रांस्पोर्टेशन फैसलेटिम यह ध्यान रखते हैं जिस लोकेशन पर हम प्लांट सेट अप कर रहे हैं कि महाँ पर इन सिर्ची जो को हम पहुचा सकते हैं सामसे नहीं पहुचा रखते हैं जम्मू कश्मीर में आप ऐसे वहाँ बड़ी दिक्कत आती है उन बिलेट्स को ट्रांस्पोर्ट करने में बहुत प्रॉब्लम आती है तो हमारी ट्रांस्पोर्टेशन फैसलेटीज इस तरीके से हो रही है वह हमको ध्यान लखना पड़ता है in the case of selection and location of any power plant ठीक है तो यह बात हुई कितनी साथ बात ही हो हमारी अब आती है नेक्स्ट नेक्स्ट अब बात करेंगे तो हमारा हो गया था डिस्पोजल ओफ एस अब हम बात करेंगे डिस्पोजल ओफ एड़ आपका 12 तेरा पॉइंट बता हुँआँ लेकिन हमको लिखने यहाँ पर दस यह अग्ला है हमारा डिस्पोजल ओफ एस डिस्पोजल ओफ एश तो डिस्पोजल ओफ एस में क्या होता है जैसा आपका इस्टीम पाव प्लांट होता है तो उसमें कोईला हम जलाते है टोईला जलने पर गणिनी यहां मतलब जो निखा रहा जाता है जो आपका पाःप्लाय उन इंदोनों फावब्लाट में क्या होता है यहां पर हम बात कर सकते हैं कि जो कॉल है औल बेस्ट प्लांट इस प्रेदी इस प्रेदीक आश है । हुँ रेट अमाउंट इंग्रेट अमाउंट इंग्रेट अमाउंट ऑजस्ट बन रहा है अमारा इस डिस्पोजल का जो प्रॉब्लम है जोनारो वहाँ पर उस साइट पर एल्मिनेत किया जा सकता नहीं सकता है उसके बारे पर कितना effect आ रहा है और noise pollution कितना हो रहा है तो इन दोनों बातों का ध्यान रखा जाता है कि pollution and noise जैसे अगर हम बात करें steam power plant की बात करें steam power plant steam power plant में क्या होता है कि boiler में आपका water बनेगा steam बन जाएगी उससे तो वहाँ पर आपका coal burn करना पड़ रहा है steam power plant में आपको कोईला जलाना पड़ेगा तो कोईले से आपका co2 निकलेगा co2 निकलेगा सो 2 निकलेगा ठीक है और भी एक्सेक्ट्रा गैसिस निकलेंगी जो आपकी क्या होती है पॉल्यूटेंट गैसिस होती है तो इससे क्या होता है एन्वायरमेंट क्या होता है पूरा पॉल्यूटिट हो जाता है तो इस पाईस करता है तो उससे को किस तरह से एबसॉब करना ठीक है जैसे अगर आप बात करो हाइड्रो प्लाइट कि अगर हम बात करते हैं हाइड्रो और अक्रिक तो यहां पर आपका कोई पॉलीशन नहीं होता है क्योंकि वाटर महाँ पर ऐजे प्यूल काम कर रहा होता है मतलब वाटर की ही एनर्जी को हम क्या करते हैं यहाँ पर कोई pollution नहीं होता लेकिन यहाँ पर क्या होता noise creation आपका यहाँ पर अच्छा खासा होता hydroelectric power plant लेकिन अगर आप diesel की बात करो तो जैसे diesel की अगर हम बात करते हैं तो diesel में तो noise भी होगी और आपका pollution भी करेगा तो आपको यह consideration करना है कि pollution हम कितने limit तक कर सकते हैं noise हमें चाहिए नहीं चाहिए उस power plant के लिए तो इन सब बातों का हम ध्यान रखते हैं जैसे आपका wind turbine है तो wind turbine ना तो इतना noise create करती हैं करती है लेकिन इतना नहीं करती और pollution भी उनके द्वारा क्या होता है pollution तो zero होता है wind turbine का तो यहाँ पर जो है एक अच्छा option है अगर आपको pollution से remove करना है तो आप steam power plant को replace कर सकते हो nuclear power plant में भी आपका pollution create करता है जो radioactive pollution होता है nuclear की अगर आप बात करो यहाँ पर तो यहाँ पर radioactive pollution जो होता है वो काफी दिक्कत create कर सकता है आपके लिए ठीक है तो हमको इसका बाहर भी ध्याना पड़ता है कि किसी भी plant को setup करने के लिए किसी भी location पर कि pollution and noise का वहाँ पर क्या level है कि देखे है नेक्स्ट हमारा जो consideration हम लेंगे यहाँ पर वो लेंगे nature of लोड कि नेचर ओफ लोड का मतलब क्या है कि जैसे आपका क्या होता है पहले तो आप यह समझें कि लोड क्या है अगे 10th point पर अगे 10th point पर लोड का मतलब क्या है कि जैसे आपके घर में AC चल रहा है तो लोड क्या है ज़्यादा है तरके उसके system के उपर इलेक्टरी सप्लाई के उपर क्या है लोड आपका ज्यादा है ठीक है आप जैसे दिवाली आ गई तो वहाँ पर क्या हुआ हुआ है लाइट्स भी लग गई ठीक है तो लोड का जो वैरियेशन आता है आपका उस लोड वैरियेशन को क्या हमारा प्लांट प्लांट से जहल पाएगा या नहीं ध्यान नकना है जैसे फॉर एक्जामपल तो कुछ प्लांट क्या होते हैं अब देखो अगर लोड इंक्रीज करता है मेरे भाईयो लोड पर क्या करना पड़ता हमको कुछ यूनिट्स क्या करनी पड़ेंगी स्टार्ट करनी पड़ेंगी और यूनिट्स स्टार्ट करनी पड़ेंगी जन्नेटर की और चलाने पड़ेंगे एलेक्रिसिटी ज्यादा अगर हमें ज्यादा जुरुत पड़ेंगे और ज्यादा चलाने पड़ेंगे और ज्यादा चलाने के लिए आपको टर्बाइन ज्यादा चलाने पड़ेंगे और टर्बाइन ज्यादा चलाने के लिए आपको पूरा सिस्टम मातरा हैं बना सकता है लेकिन वहां पुझा ना आपका fluctuation को वो इतना accept नहीं करता है fluctuation जो है वो इतना ज़्यादा fluctuation वो इतना ज़्यादा पसंद नहीं है ना ही nuclear को पसंद है nuclear power plant भी large capacity के plant लेकिन fluctuations को ये मना करते है लेकिन बात करेंगा diesel की आपका या hydro power plant की hydro electric power plant की तो ये दोनों ही plant क्या करते है fluctuation को समाल सकते है fluctuations को ये क्या कर सकते है समाल सकते है तो हम देखेंगे कि हमारा load किस तरह के का है load अगर load में variation हो रहा है पूरे साल के अंदर इतना ज़्यादा load का variation है peak load कितना है आपका nature of load भी यहाँ पर एक किस तरह केगा ठीक है तो हमने यहाँ पर बात करी nature of load की उसके बाद एक आखरी point हो जाता है तो यह 10 point जो है आपके लिए दस ही एनफ है तो यह में 10 points है जिसनके पर हम आधारित रखते हैं कि हमारा selection location क्या रखना है जैसे और भी आपका जो एरिया मार्केट है वो भी क्या होता है डवल अप करता है क्योंकि जब महाँ पर power plant लगेगा तो महाँ पर क्या होगा उस एरिया में growth होना एक्दम parallel क्या होगा महाँ पर भी growth industry जो होगी कोई भी इंडस्ट्रिस्ट अपनी इंडस्ट्री को अपने पावर प्लाट के पास लगाना चाहेगा ताकि उसको supply जो है वो सस्ते रेटों में विल तो महाँ पर इंडस्ट्री का क्या होता है डवल अपने होना तो यह भी ध्यान लगते हैं गर किसी एरिया को डवल अप करवाना है हमको किसी बैकवाड एरिया को डवल अप करवाए उससे क्या होगा वहाँ पर इंडस्ट्री आएंगी तो उस एरिया का भी क्या हो सकता है डवलक्मेंट वहाँ पर हो सकता है तो यह भी हम जहांगे एक्स्ट्रा पोइंट है तो यहाँ पर उसको कहते हैं उस पोइंट को मैं लिख देता हूं यहाँ पर equitable growth उसे क्या कहते हैं equitable growth कहते है ठीक है तो यह हमारी बात हुई किसकी आपके selection and location consideration तो इस जो पहला जो यूनिट है आपका इसमें जो है न में में जो बात है वो यही है कि वाट इस है power plant और power plant क्लासिफिकेशन किस तरीके से होता है और किन-किन बातों का ध्यान लगा जाता है power plant को कहीं हम जब setup करते हैं तो यह हमारा unit first का हमने यहाँ पर idea लिया अब हम बात करेंगे अपनी unit number second पर चलेंगे जिसके अंदर हमें इस power plant का क्या पढ़ना economics के बारें पढ़ना है कि किस तरीके से load variation जो हो रहा है आपका अलग-अलग load पर हम कैसे power को supply करेंगे distribution किस तरी करते हैं और कौन कौन से definition से आपके एक्जाम से तो वह दिखेंगे अपना unit number two में आई होग कि आपको यहां तक समझ माया होगा तो बिल्टें नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए थैंग आपकी पने कटम पर हम प्रम कैसी आपका पर हम खमाया हो थे पाने पिल्टेंगे करते हैं जैक wrapping देएलarelarel तक से भिल्टेंग